जय हिंद साथियों, फिर से स्वागत है आपका। आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक है ह्यूमन रिसोर्स या मानव संसाधन, जो कि मेंस पेपर टू के पार्ट बी के एजुकेशन एंड सोशल से संबंधित टॉपिक है और ये हमारा पेपर टू पर फर्स्ट लेक्चर है। चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। ह्यूमन रिसोर्स के अंतर्गत या ह्यूमन रिसोर्स का जो मेंस में सिलेबस दे रखा है उसके बारे में सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं, बात कर लेते हैं। तो जो टॉपिक है इसमें मानव संसाधन और मानव संसाधन विकास या human resource and human resource development के लिए पूछा गया है। मानव संसाधन विकास में शिक्षा एक कारक के रूप में एक और टॉपिक इसमें डाला गया है, ये भी हम कवर करेंगे। मान भारत में मानव संसाधन का नियोजन एवं उत्पादकता के बारे में पूछा गया है। तो नियोजन means planning, human resource planning and productivity के बारे में भी टॉपिक दिया गया है और मानव संसाधन की उपलब्धता या अवेलेबिलिटी के बारे में भी सिलेबस में दिया गया है। तो इन सभी टॉपिक को हम कम्प्लीटली कवर करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में आप आखिरी तक बने रहिए। इस लेक्चर की खास बात यह है कि ये जो टॉपिक है ह्यूमन रिसोर्स, ये चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों ही जगहों पर इसका कंप्लीट रिसोर्स या मटेरियल अवेलेबल नहीं है और है भी तो वो काफ़ी बिखरा हुआ है। तो आप ये लेक्चर कम्प्लीटली देखें, समझें, इससे आपका कंप्लीट टॉपिक कवर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कुछ इस टॉपिक से संबंधित छोटी-छोटी डेफिनेशन है उनको कवर करते हैं। तो सबसे पहली डेफिनेशन जो हमारी है, व्हाट इज़ ह्यूमन रिसोर्स या मानव संसाधन किसे कहते हैं। तो मानव संसाधन की बहुत बेसिक डेफिनेशन यहाँ पर मैं बता रहा हूँ, या तो वो ध्यान रख लें या जो यहाँ लिखी हुई है वह ध्यान रख लें। बेसिक डेफिनेशन वह है, वह सभी व्यक्ति जो शिक्षित है, स्वस्थ है तथा किसी कार्य को करने के योग्य है, मानव संसाधन कहलाते हैं। या अदर डेफिनेशन की बात करें तो सभी व्यक्ति जो कार्य में लगे हुए हैं और किसी कार्य या कार्य करने के योग्य हैं किंतु अभी कार्यरत नहीं है, मानव संसाधन कहलाते हैं। दोनों ही डेफिनेशन यूजफुल है, किसी को भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं कुशल मानव संसाधन। कुशल मानव संसाधन किसे कहेंगे? तो कुशल मानव संसाधन का आशय उन लोगों से है जो अच्छी तरह से शिक्षित है, प्रशिक्षित है, अनुभवी है और अपने क्षेत्र के लिए समर्पित है और किसी विशिष्ट कार्य को संतुलित तरीके से और कुशलता से करने में सक्षम है। तो इसके कुछ चार पांच की पॉइंट्स है कि जो व्यक्ति, वह सभी व्यक्ति जो अच्छी तरह से शिक्षित है, प्रशिक्षित है, अनुभवी है और अपने क्षेत्र के लिए समर्पित है, साथ ही जो वह जो कार्य करते हैं वो संतुलित तरीके से और कुशलता से करने में सक्षम है, वह मानव संसाधन कहलाते हैं या कुशल मानव संसाधन कहलाते हैं। मानव संसाधन विकास की अगर बात की जाए तो ये एक प्रोसेस या ये एक पद्धति है जिसमें सभी वर्गों के तथा सभी स्तर पर कार्य करने वाले व्यक्तियों के लिए कार्य उपलब्ध कराया जाता है।
उनकी जो शक्ति या क्षमता है उनका पूर्ण उपयोग संभव करने की दृष्टि से योजना या कार्रवाई की जाती है। ठीक है, तो इस पद्धति के अंतर्गत क्या ध्यान रखा जाता है? जो भी कार्य करने वाले लोग हैं उनको कार्य उपलब्ध कराना और उनकी क्षमता का पूर्ण उपयोग करना ही मानव संसाधन विकास। यहाँ पर एक और छोटी सी डेफिनेशन पूछी जाती है, मानव पूंजी निर्माण। तो मानव पूंजी निर्माण कैसे होता है दोस्तों? जो भी शिक्षित है और स्वस्थ है उन्हें किसी कार्य के लिए योग्य बनाना या किसी कार्य के लिए प्रशिक्षित करना और कुशल बनाना या दक्ष बनाना ही मानव पूंजी निर्माण है। ठीक है गाइस, तो छोटी छोटी बेसिक डेफिनेशन से ये अक्सर पूछी गई है और इन्हें आप अच्छे से समझ लें, ये आपको हमेशा कंप्लीट मार्क्स दिलाएंगे। आगे बढ़ते हैं, मानव संसाधन विकास में शिक्षा क्या रोल प्ले करती है या शिक्षा की क्या उपयोगिता है। तो एक अगर शॉर्ट में एक लाइन की डेफिनेशन में बोलूँ तो शिक्षा ही मानव संसाधन का सार है, अर्थात शिक्षा के माध्यम से ही हम मानव संसाधन, मानव संसाधन विकास, मानव पूंजी निर्माण ये सभी कार्य संपन्न करते हैं। तो जब शिक्षा ही सार है तो शिक्षा के माध्यम से ही जनसंख्या को जो है मानव संसाधन में कन्वर्ट किया जाएगा। मानव संसाधन ही समाज में आर्थिक क्षेत्र में सकारात्मक परिवर्तन लाने में सक्षम होंगे, यही मानव संसाधन, और उसी से कार्य की और देश की या कार्यों की गुणवत्ता में बढ़ोतरी होगी या बढ़ेगा, जिससे कि देश की आर्थिक समृद्धि और विकास सुनिश्चित होगा। तो साथियों, शिक्षा का एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले, इसीलिए शिक्षा को बुनियादी आधार बनाना चाहिए मानव संसाधन। वैसे तो बुनियादी आधार है पर उसको और प्रायोगिक तौर पर अप्लाई करना चाहिए। साथ ही सभी जनसंख्या का पोषण के रूप में शिक्षा को लागू करना चाहिए। ठीक है, तो मानव संसाधन का सीधा कनेक्शन शिक्षा से, जितनी अच्छी शिक्षा होगी, आधारभूत बुनियादी सुविधा होगी, मानव संसाधन विकास और ये सभी उतने ही अच्छे तरीके से होंगे। ठीक है, शिक्षा, अब मानव संसाधन जो शिक्षा हम देख रहे हैं इसकी क्या क्या किस तरीके से उपयोगी है वो भी देख लेते हैं। कि शिक्षा से सबसे पहले देखते हैं कि जो भी कार्य करने वाले व्यक्ति है या जो भी शिक्षित व्यक्ति हैं और कार्य करते हैं उनकी काम की क्वालिटी बेहतर होगी, साथ ही उनके संपर्क में जो आएंगे उन्हें भी इसका लाभ मिलेगा, बेनिफिट होगा। जो भी शिक्षित व्यक्ति है उसके कार्यों को करने का और देखने का जो नज़रिया होता है वो सकारात्मक होता है। शिक्षा के द्वारा एक विकासशील अर्थव्यवस्था को प्रशिक्षित जनशक्ति प्राप्त होती है। ठीक है, शिक्षा जो है वो संभावित क्षमताओं एवं सृजन की प्रक्रिया को बढ़ाती है। बहुत बेसिक चीज़ है ये सब। हमें शिक्षा किस तरीके से रोल प्ले कर रही है ये हम देख रहे हैं, तो ये सब हमें चाहे तो ऐसे में या आंसर राइटिंग में हमें इन सब पॉइंट्स को लिखने पर अच्छी प्रभावशीलता पड़ती है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
शिक्षा के माध्यम से साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इनोवेशंस को बढ़ावा मिलता है। ठीक है गाइस, शिक्षा जो है सोशल डिसिप्लिन को भी बढ़ावा देती है या सामाजिक अनुशासन को बढ़ावा देती है। साथ ही यह कल्याण करने या वेलफेयर को, लोगों के अंदर वेलफेयर या सरकार के अंदर वेलफेयर, सरकार तो करती ही है लोगों के लिए, बट अगर शिक्षित लोग होंगे तो वेलफेयर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। ठीक है, शिक्षा जो है राजनीतिक स्थिरता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अगर राजनीतिक नेतृत्व अच्छा काम करता है, उससे लाभ मिलता है, तो जनता में भी उस पर लाभ लेने की अधिक क्षमता रहती है। ठीक है, शिक्षा के प्रसार कार्य, शिक्षा के माध्यम से ही मानव संसाधन और मानवीयता दोनों का प्रचार प्रसार होता है। इट मीन्स शिक्षा अगर अच्छी है तो मानव संसाधन अच्छे से अपनी क्षमताओं का उपयोग कर पाएगा। साथ ही मानवीयता अर्थात उन्हें आराम से संबंधित, जैसे जैसे मानव कार्य कर रहा है तो उसे आराम देना, ये भी एक जरूरी तथ्य या आवश्यक होता है। तो इसलिए दोनों पक्षों को महत्व दिया जा सकता है शिक्षा के माध्यम से। ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखते हैं भारत में मानव संसाधन का नियोजन। तो क्या स्कीम से या कैसे भारत में मानव संसाधन का नियोजन किया जाता है? तो सबसे पहले मानव संसाधन नियोजन होता क्या है, ह्यूमन human development प्लानिंग क्या होता है? तो गाइस ये भी एक प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, जो भी कर्मचारी है, जो भी एम्प्लॉयज़ है, उनका प्रभावपूर्ण उपयोग सुनिश्चित किया जाता है। भविष्य के लिए पूर्वानुमान या आवश्यकता जो पड़ने वाली है उसका पूर्वानुमान लगाया जाता है, कितना ह्यूमन रिसोर्स की आवश्यकता होगी, और उसे पूरा करने के लिए उचित नीतियों, कार्यक्रमों का विकास इसमें सम्मिलित होता है। ठीक है, इसी नीतियों और विकास कार्यक्रमों की समीक्षा करना, नियंत्रण करना भी इसी में सम्मिलित होता है। तो एक जो कंप्लीट प्रोसेस है कि कर्मचारियों का इफेक्टिवली यूज़ करना, भविष्य में उनकी कितनी आवश्यकता होगी एम्प्लॉयज़ की, ये पता लगाना, अगर नहीं है तो उनके लिए नीतियाँ बनाना, कार्यक्रम बनाना और वापस उनकी समीक्षा करना, यह सभी ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में सम्मिलित होता है या होना चाहिए। इसी को ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग कहते हैं। ठीक है, इसके उद्देश्य क्या है तो वो भी देख लेते हैं। ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के उद्देश्य, तो सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य, कुछ खास उद्देश्य इसके देख लेते हैं। यहाँ पर ये पॉइंट नहीं है, उद्देश्य यहाँ से शुरू हो रहे हैं। ठीक है, तो चलिए उद्देश्य देखते हैं अपन। व्यक्तियों, कर्मचारियों के लिए काम के अवसर उपलब्ध कराना, नियोजन का, प्लानिंग का पहला महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है व्यक्तियों, कर्मचारियों के लिए काम के उद्देश्य या कार्य के अवसर उपलब्ध कराना। भविष्य में जो कार्य होने वाले हैं या उसके लिए जो आवश्यकता होने वाली है उसे ज्ञात करना, उसके अनुसार ही जनसंख्या का अनुमान लगाना और उसके लिए उन्हें ट्रेन करना या तैयार करना। ठीक है, वर्तमान में उपलब्ध मानवीय संसाधनों का विकास करना, वर्तमान एवं भावी कर्मचारियों का प्रभावपूर्ण उपयोग सुनिश्चित करना और आज की आवश्यकता अनुसार मानवीय नियोजन को सफल बनाना, ये सभी मानव संसाधन नियोजन के उद्देश्य होते हैं। तो आप शॉर्ट में इन्हें याद रख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव संसाधन के नियोजन के लाभ की अगर बात करें तो इससे बहुत सारे अर्थव्यवस्था को कई लाभ प्राप्त होते हैं। देखते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं ताकि आपको आसानी से छोटे छोटे पॉइंट समझ में आ जाए। ठीक है, लाभ, इसके लिए क्या नियोजन से क्या लाभ होते हैं, बेनिफिट्स होते हैं, उनकी बात करें। मानवीय संसाधन के नियोजन से श्रमिक एवं कर्मचारियों की कमियों तथा आधिक्यों को दूर किया जा सकता है। ठीक है, प्लानिंग के माध्यम से पता लगाया जाता है कि श्रमिक अर्थव्यवस्था में कितने कम है या कितने अधिक हैं, उस जो गैप को ख़त्म किया जाता है। मानवीय संसाधन के नियोजन से उपलब्ध जनशक्ति की कमियों का निष्पादन मूल्यांकन द्वारा पता लगाकर प्रशिक्षण कार्य कार्यक्रम द्वारा दूर किया जाता है। तो देखा जाता है कि जो अर्थव्यवस्था में जो संसाधन लगे हुए हैं, मानव संसाधन है, उनका एक तो निष्पादन कितना आउटपुट दे पा रहे हैं उसका मूल्यांकन किया जाता है और प्रशिक्षण कार्यक्रम के द्वारा दूर किया जाता है। ठीक है, भारत जैसे देश के लिए यहाँ पर नियोजन या प्लानिंग का एक बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है और प्रबंधक की योग्यता और इन सब चीज़ों की कमी है। तो ऐसी परिस्थिति में इनकी जो श्रमिकों और इनकी योग्यता को विकसित किया जा सकता है और संसाधन जो कि नियोजन से ही पॉसिबल है। भारत जैसे देश में बहुत सारी कमियाँ हैं, बेरोजगारी है, तो जिनका पता लगाकर उन्हें कम करके या योग्यताओं को विकसित करके इसे दूर किया जा सकता है। साथ ही प्रबंधकीय योग्यताओं को बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, अगर लॉन्ग टर्म में देखें तो लॉन्ग टर्म में मानवीय संसाधन के नियोजन से उनकी आवश्यकताओं का पूर्वानुमान हो सकता है कि ये कितनी इनकी आवश्यकता होगी। ठीक है, और उसी के अनुसार जो है उसके लिए जो प्रोडक्शन कर रहे हैं हम उतना ही करें ताकि वेस्टेज से बचा जा सके। भविष्य की मानवीय संसाधनों की आवश्यकता को पूर्वानुमान लगाकर उपलब्ध जनशक्ति की पदोन्नति करने के लिए अवसर प्रदान होता है। ठीक है, भविष्य में, भविष्य के लिए जो आज जनसंख्या काम कर रही है इसकी पदोन्नति करना है, अगर प्रमोशन करना है तो वो भी इसी के माध्यम से नियोजन से ही पता लगाया जाता है। जब ऐसा होता है, प्रमोशंस होते हैं, तो जनशक्ति में कार्य के प्रति प्रेरणा मिलती है और संस्था में वातावरण अच्छा मिलता है। ठीक है गाइस, तो ये छोटे-छोटे जो इंपॉर्टेंट लाभ थे ये शॉर्ट में आप याद कर लें। ये कंप्लीट एसे टाइप लिखने में या फिर आप एक बड़ा टॉपिक लिख रहे हैं पंद्रह नंबर के लिए, फिफ्टीन मार्क्स के लिए आंसर लिख रहे हैं, तो ये सभी टॉपिक्स, ये सभी पॉइंट्स को आपको कवर करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं मानव संसाधन की उपलब्धता। मानव संसाधन की उपलब्धता भारत में अगर देखा जाए तो शुरू में ही मैंने डेफिनेशन बताई थी कि जो कार्य कर रहे हैं और जो कार्य करने के योग्य हैं सभी मानव संसाधन के अंतर्गत आते हैं। अभी भारत में जो स्थिति है वो संगठित और असंगठित दो क्षेत्रों में हम बांट कर देख लेते हैं। ठीक है, जो मानव संसाधन है तो संगठित क्षेत्र में करीब ढाई से तीन करोड़ लोग कार्यरत हैं, जबकि असंगठित में लगभग 43 से 44, 45 करोड़ लोग संलग्न हैं। ठीक है, आप इन्हें दूसरे तरीके से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि प्राथमिक क्षेत्र के कार्य कर्मचारी या जो भी प्राथमिक क्षेत्र में लगे हुए, द्वितीय क्षेत्र में लगे हुए, तृतीय क्षेत्र में, उसमें भी फर्दर डिवाइडेशन हो सकता है। ये मैंने किस तरीके से संगठित असंगठित क्षेत्र में मानव पूंजी या मानव संसाधन लगे हुए हैं उनके बारे में बता रहा हूँ। तो संगठित में सरकारी जितना भी क्षेत्र है, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, उन सभी के कर्मचारी आ जाते हैं और निजी क्षेत्र के भी जो स्थायी कर्मचारी हैं वो भी इसमें आ जाते हैं। जैसे टीसीएस जैसी कंपनियां हैं वो भी इसमें आ जाते हैं। ठीक है, असंगठित क्षेत्र में कृषि, निर्माण क्षेत्र, मैन्युफैक्चरिंग, ये सभी लोग भी आते हैं जो कि स्थायी नहीं है। ठीक है, इसके अलावा भी कुछ लोग ऐसे भी हैं जो शिक्षित हैं, बेरोजगार हैं, वो सभी मानव संसाधन हैं और ये सभी मानव संसाधन उपलब्धता के अंतर्गत ही आते हैं। अगर भारत में अगर इनकी बात की जाए तो कुशल कुल मानव संसाधन की उपलब्धता के लगभग 20% लोग उच्च दक्ष हैं और 60% लोग मध्यम दक्षता श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, और इसके अलावा भी जो बचे हुए हैं कई ऐसे भी लोग हैं जो बिल्कुल भी शिक्षित नहीं हैं पर उनका योगदान होता है। तो ऐसे सभी लोग मानव संसाधन उपलब्धता के अंतर्गत ही आते हैं। ठीक है गाइस, तो ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। आशा करता हूँ आपने यह लेक्चर, वीडियो लेक्चर अच्छे से समझा होगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो, हो, होगी। तो आप अच्छे से इस टॉपिक या इस लेक्चर को कवर करने के बाद अपने डाउट्स को कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you for watching. ऐसे ही अगले महत्वपूर्ण टॉपिक के लिए जुड़े रहिए इस सीरीज़ से। अगर वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.